हेलो एवरिवन कुक विद जावेत फल्टन कर इस चाइनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ आज की हमारी रेसीपी है बेसिक आइसक्रीम यह आप बेसिक मिश्रन मनाएंगे तो अलग-अलग फ्लेवर के आप आइसक्रीम घर में बना सकते हैं इसके लिए लगने वाली साम प्लोवर 1.5 टेबल स्पून जीमेस यह पापड़ी वाला जीमेस है रवा वाला भी मिलता है आप पापड़ी वाला यूज कीचिए एक टेबल स्पून हम इदर लेंगे मिल्क पाउडर और एक पिंच लेंगे सीमसी पाउडर अलजिनेट पाउडर भी बोलते हैं इसे आफ मिनिम का ही पतेला ले वरना स्टील के बरतन में जलेगा तो उसकी खुशबु आएगी तो सबसे पहले है एक बाउल में हम थोड़ा सा दूद निकालेंगे और बचा वाला दूद ग्यास पो रखेंगे ध्यान दीजे कि एक बूंद भी इसमें पानी नहीं डालना है पानी दालेंगे तो पूरा हमारा आइस्क्रीम क्रश क्रश होगा उसमें बर्प जमेगा तो अब जो साइड में निखाला हुआ दूद है इसमें हम देड टेबल स्पून जी एमेस पाउडर डालेंगे यह एक टेबल स्पून है और एक टी उसके दो नमबर वाला जो स्पून है वो टी स्पून है इसी सी हम मेजरमेंट करेंगे मेजरमेंट सही सही करेंगे एक टेबल स्पून और एक टी स्पून हम इधर जी एमेस पाउडर डालेंगे इसी तरी जिसके से एक टेबल स्फून कौन फ्लोर और एक टी स्पून कौन फलोर डालेंगे अब इदर एक टेबल स्पून दुद पdownतर डालेंगे और इसमें एक चिटकी एक cmc powder इसे alginate powder भी बोलते हैं एक चार powder विदर mix करेंगे अच्छी तरीके से mix करके लेना है corn flour के जो गाठी होती है पूरी तरीके से दूद में melt करके लेना है अच्छी तरीके से mix कीजिए अब हमारे दूद को एक उबाला आया है इसमें हम 8 टेबल स्पून शुगर डालेंगे जब भी आप आप लिटर दूद का कुछ भी मीठा बनाते हैं जैसे सेवया बनाते हैं लसी बनाते हैं तो उसमें 8 टेबल स्पून शुगर डालेंड मेजर्मेंट है अब इसमें शकर मेल्ट कर लेंगे और फिर से इसे एक उबाल लेंगे अब एक दूद के मिष्रन को उबाला आया हुए अभे जो बॉल में हमनने पाउडर का मिष्रन मिष्रन क criterion मिक्स किया था वह इसमें डालेंगे जीएमेस पाउडर ये ड्राइ कोकोनोट से बनी होती हैं इसलिए इसमें एक तवंग आएगा तेल का अब इसे एक उबाल लेंगे अच्छी तरीके से पता के लेंगे इस पाउडर के मिश्रम को इस तरीके से एक आड़ा हमको पका के लेना है दूद में और यसे थंडा होने के बाद में ऐसे प्लास्टिक का जो अमरा डबा रहता है इसमें हम पूरा थंडा होने के बाद में इस मिश्रन इसमें डालेंगे कम से कम 8 घंट हम इसे डीप रिजर में रखना है नेक्स वीडियो में जानेंगे कि हम इसके आईस क्रीम कैसा बनाना है जो फ्लेवर डालेंगे वो आईस क्रीम बनेगा अगर आप कोई रेसीपी पसंद आए तो इस चाइनल को लाइक कीजे शेर कीजे सस्क्राइब कीजे और बेल आइन को प्रेस कीजे आगे की नोटिफिकेशन आपको मिले थैंक यू